निखा है कि विश्वास करो वो सुनेगा, वो कौन? भगवान हमेशा सब के सुनता है, लेकिन कुछ लोग हमेशा ही कहते हैं, भगवान नहीं हमारी सुनता है, एक घटना बताता हूँ, एक बहुत अमीर आदमी, अपने जीवन में बहुत अदिक पैसा कमाता जाता है, और पैसा कमाते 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 वो बहुत अमीर हो गया, अब इसको बहुत अमीर हो जाते है तो पैसे की लालसा लगबख खतम हो जाते हैं वह भाए असा हुता है कि हम ऐसे स्थर पर आ ज़ते हैं जहांको पैसे की जावा जरुवत नहीं होते है अब जरुत होते हैं शौरत की नाम की name frame की लोगों तक पहुंचने की, लोग सम्मान करें इसकी और देरेग उभ्यक्ति के बहुत अमीर हो गया तो बहुत सारे लोगों उसको सम्मान करना शिरू किया वो डेली में रहता था, चेन्नई के एक और्माइजिशन ने उसको सम्मान के लिए कहा कि हम सम्मान देने के लिए के प्रतिसमरपण के लिए हम आपको संभानित करें तो उस व्यक्ति को संभान के लिए चैने गुलाया गया उस व्यक्ति ने फ्लाइट टिकेट गुग की और टिकेट गुग करने के बाद एर्पोर्ट पर पहुंचा एर्पोर्ट के पहुंचने के बाद फ्लाइट में बोड मतलब हवाईजाज गड़ बनने लगा तो एक अनॉसमेंट हुआ, मौसम की खराबी के कारण हम लोग अपने गड़ पर इस्थान पर नहीं पहुंच रहे हैं, ये फ्लाइट चेनने की जगा मुंबई ट्रांसफर की जा देगा, इस बात को सुनते इस वर्टी का मूर खराब ह ये फ्लाइट ये तरीका है, मुझे चिंद नहीं होँचन है, मेरा प्रोग्राम है, पाच बज़े मेरी फ्लाइट लेंड होगी, साथ बज़े मुझे फंक्शन मैं जाना है, वहां मुझे दाना है, ये पूरी सम्मान होगा, और वो सम्मान पूरे ही उंदूस्तान के तो वहीं उसकी प्लाइट में गरती होता है वो कहता है आप डॉक्टर राम फिश्वास है ना उसने का है आप तो हट सर्जन है उसने का हां तो परिशान क्यों है आप दिल के डॉक्टर है और आपके दिल इतना तब रहे हैं तो वह गुस्रन बोला यार बेकार की बात करने है जोरूप नहीं है उज़े चेन्न ही पहुंचना था और मैं मुंबई में हुझा और मुझे लगता नहीं कि मुंबई से चेन्न ही पहुंच पी जाऊंगा उसने का सर आप यहां से टैक्सी लीजिए और टैक्सी लेकर अगर आप जाएंगे तो संभवत आया पांच बजे नहीं साथ बजे तो पहुंच ही जाए उसने ठीक है ठीक है बुट आइडिया बाहर गया टैक्सी ली टैक्सी में बैठा लैक्टॉप खोला और टाइप करने लगा अपनी वो स्क्रिप्ट जो उसको वहां पर बोगी और जब बख्वास मत कर चीदा गाड़ी वो चलाने लगा चलते चलते मौसम खराब था बहुत तेज बारिश रोन लगी अंधेरा चा गया उसमें का डॉक्तर साथ इतनी बारिश में तो गाड़ी चलाना भी मुश्किल है मैं लगता है कही रास्ता ना बटक जाओ उसमें तो फिर मेरी तो आज तक किस्मत की खराब यहां तो गाड़ी भी खराब हो गई और उस व्यक्ति ने देखा कि अब क्या कर सकते हैं उसामने जोपडी थी वह व्यक्ति वहां से उत्रा उस जोपडी में गया और जोपडी में जाकर देखा तो एक ओल्ड लेडी बुडी महिला इश् देखा तो बैड पर एक बच्चा लिटा हुआ था और बच्चा महा बिमाग था तो उसमें पूछा मता जी इस बच्चे को क्या हुआ है तो मुझे पता नहीं लेकिन सर्तारी एस्पताल के कुछ डॉक्टर्स ने का है कि हार्ट का पेशेंट है और हार्ट का मरीज है एक ड प्राथना कर रही है और पता नहीं लोग कहते हैं कि ऐसे प्राथना करने से भगवान आने वाले नहीं है लेकिन मुझे एक पुरा विश्वास है कि एक दिन मेरी प्राथना जरूर स्विकार हो तो ठीक उस समय उस डॉक्टर की आखों में आशु आ गए उसने कहा दिनली का दॉक्टर चेन नहीं जा रहा है मुंबई पहुंचने वाला था उसकी बुमबई पहुंचा और वहां से गाउन में पहुंचा इसका मतलब इश्वर की अरागना में बहुत शक्ती है उसने कहा वही डॉक्टर डॉक्टर राम विश्वास हूं अगर आईजि में वही राम कॉस्ट मैं इसको लेके जाऊंगा और वाइस का उपरेशन करूंगा क्योंकि शायद इश्वर ने ऐसा लिखा हुआ था कि आप देंदी से जाओगे जाना कहीं भी हो लेकि ना कहां पहुंचोगे उस गाउं में उस बच्चे का उपरेशन करने के लिए तो इसलिए करें और हमेशा हमबल बने रहें जितना ज्यादा हमबल होंगे जितना ज्यादा इश्वर के प्रतिधन्यवाद करेंगे लोगों के प्रतिधन्यवाद करेंगे कोई व्यक्ति किसी का बुदा नहीं कर सकता कोई व्यक्ति किसी का अच्छा नहीं कर सकता इश्वर के रूप म झाल